नमस्कार। कुछ काम ऐसे होते हैं ना जो दुनिया से छुपा कर करने चाहिए। हर इंसान को वह काम दुनिया को नहीं बताना चाहिए। आखिर शास्त्रों में, आखिर बड़े-बड़े विद्वानों ने आखिर ऐसा क्यों कहा कि दुनिया के कुछ ऐसे कार्य दुनिया से छुपा कर क्यों करने चाहिए? आप दुनिया के सामने भी कर सकते हो, दुनिया को ढोल पीट कर भी करके भी वो काम कर सकते हो, लेकिन बड़े-बड़े विद्वान, यहां तक कि दुनिया के सबसे बड़े विद्वान आचार्य चाणक्य, उन्होंने भी कहा कि कुछ ऐसे कार्य हैं जो दुनिया से छुपा कर करने चाहिए। महात्मा विदुर, महाभारत तो आपने देखी होगी, धृतराष्ट्र के मंत्री, राजा धृतराष्ट्र के मंत्री महात्मा विदुर राजनीति में सबसे बड़े निपुण थे। उन्होंने भी कहा कि हर इंसान को कुछ ऐसे कार्य हैं जो दुनिया से छुपा कर छुपा कर करने चाहिए। अगर ये कार्य आपने ढोल बजाकर किए, दुनिया के सामने किए, तो आपकी इज्जत तो खराब होगी ही, साथ में आपकी बदनामी भी होगी, आपकी रेस्पेक्ट मिट्टी में मिल जाएगी, आपकी जो इमेज है ना वो बनी हुई है ना, जो डिक्रीज हो जाएगी। लोगों के सामने आपकी इमेज एक जीरो, एक शून्य की तरह हो जाएगी। तो कुछ ऐसे कार्य हैं, कुछ ऐसे वर्क हैं जो दुनिया से छुपा कर करना, दुनिया के सामने कभी मत करना। वो बातें क्या हैं, आज अपन बात करेंगे। नंबर वन, अपना प्लान किसी को मत बताओ। आपने अपने दिमाग में कोई प्लान क्रिएट किया है और आपने उसके लिए कोई रूपरेखा बनाई है और आपको उसको मतलब फिजिकल धरातल, धरातल पर उतारना है, तो आप दुनिया को ढोल मत पीटो कि मैं आने वाले समय में यह कार्य करूंगा, आने वाले समय में मैं वो कार्य करूंगा। जब आप अपना प्लान किसी दूसरे को बताओगे ना, हो सकता है सामने वाला आपका दुश्मन हो, आपका प्लान चुरा ले, आपके करने से पहले वो कर ले, और चलो ये बात भी नहीं हो और आपने प्लान बनाया और आपने डोल पीट दिया कि मैं आने वाले समय में यह करूंगा, और किसी कारण एनी कंडीशन आप ट्रबल में आ गए और आप वो प्लान शुरू नहीं कर पाए और आपने तो ढोल पीट दिया, तो फिर क्या होगा? लोग आपकी बातों पर बिलीव नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि लोग कहेंगे अरे यार कुछ नहीं, यह तो सिर्फ बक बक करता रहता है, कुछ करता तो है नहीं है, बस यह कहता मैं वो करूंगा, मैं ये करूंगा, लेकिन करता कुछ भी नहीं है। लोगों को आपकी परिस्थिति नहीं दिखती, आपकी कंडीशन नहीं दिखती कि आपने किस कारण से अपना प्लान ड्रॉप किया।
लेकिन लोग तो आपको, आपकी इमेज को बदनाम करेंगे क्योंकि आपने उस काम को करने के लिए बोला और आपने किया ही नहीं। इसलिए आचार्य चाणक्य कहते हैं कि किसी भी प्लान को करने से पहले अपना प्लान सीक्रेट रखें, उस प्लान को फिजिकली धरती पर उतारे, फिर लोगों को बताए कि हाँ मैंने कार्य किया है और देखिए, अब देखिए। अपना नुकसान किसी को ना बताए, अपना चाहे कितना भी करीबी हो ना, अपना नुकसान अगर आप बिजनेस करते हो, अगर आप कोई जॉब करते हो और आपने कुछ बिजनेस करने की स्टार्ट की या आपने कुछ अदर वर्क स्टार्ट करने की कोशिश की, उसमें अगर आपको अच्छा खासा नुकसान हो गया तो सबके सामने अपना नुकसान का ढिंढोरा मत पीटना। आप तो नुकसान का ढिंढोरा पीटोगे आप अपने लोगों को समझकर कि नहीं यार मैं अपने लोगों के सामने नुकसान का ढिंढोरा पीट रहा हूँ तो ये मेरे प्रति कुछ सिंपैथी दिखाएंगे, मुझे मेरे प्रति ये रखेंगे, नहीं यार कोई बात नहीं, मुझे दिलासा देंगे, कोई बात नहीं यार नुकसान हो जाता है। लेकिन सारे लोग एक जैसे नहीं होते। आप लोगों को नुकसान बताओगे ना तो दूसरे लोग आपके दूसरों के सामने क्या कहेंगे, अरे कुछ नहीं यार उसने तो वो बिजनेस किया है था यार, दिवालिया हो गया यार, एक फूटी कौड़ी की उसके पास में नहीं है, लोगों से भीख मांगता फिर रहा है। आपकी अच्छी खासी इमेज मिट्टी में मिल सकती है, भले ही आपको नुकसान कम हुआ है लेकिन फिर भी लोग आपके नुकसान को बता बड़ा चढ़ाकर कहेंगे दूसरे लोगों के सामने, अरे कुछ नहीं यार वो तो बिल्कुल लुट गया, बिल्कुल घर बार सब बिक गए। क्योंकि सारे लोग आपके हितैषी नहीं होते हैं, ये ध्यान रख लेना। इसलिए आपको किसी भी फील्ड में, चाहे अपनी नौकरी के फील्ड में हो, चाहे बिजनेस के फील्ड में हो, या चाहे शेयर मार्केट में हो, या, या किसी प्रॉपर्टी के इन्वेस्टमेंट में हो, अगर आपको नुकसान हुआ है तो अपना नुकसान किसी को शो ना करें, अपनी कमजोरी, अपनी वीकनेस किसी को ना बताएं। ये बात ऐसी होती है ना कि अंदर बहुत ही बहुत अंदर सीक्रेट रखें, किसी को ना बताएं। चाहे वो आपका कोई अच्छा मित्र या फ्रेंड या अच्छा हितैषी क्यों नहीं हो, चलो आज वो आपका अच्छा फ्रेंड, फ्रेंड हो, अच्छा हितैषी हो, इन फ्यूचर में आप दोनों के बीच में अनबन हो जाए, कुछ बात बिगड़ जाए और इन फ्यूचर में वो आपका एनिमी बन जाए, तो फिर क्या होगा? वह आपकी हर सीक्रेट को जानता है और आपकी हर वीकनेस को वो जानता है, और फिर क्या होगा? वो आपके हर वीकनेस पर वार करेगा और आपको डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करेगा, क्योंकि पहले वो आपका फ्रेंड था और अब वो आपका एनिमी बन चुका है, अब वो आपका दुश्मन बन चुका है। इसलिए किसी भी कंडीशन में, in every condition, in every situation, don't tell your weakness.
If you tell your weakness you can destroy it. इसलिए अपनी कमजोरी किसी को मत बताएं, अपनी खुशियां शांति से सेलिब्रेट करें। आपके पास में कोई अपार खुशियां आई और बहुत खुश है तो आप क्या करोगे, दुनिया को ढिंढोरा पीटोगे, यार मैं बहुत खुश हूं, मैं बहुत ये हूं। ऐसा कभी मत करें। आपको किसी भी बात की खुशी हुई, आप बहुत खुश हैं तो अपनी जितनी भी खुशियां हैं ना, आप अपने परिवार के साथ में सेलिब्रेट करें। उसको आप सोशल मीडिया पर, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम पर ढिंढोरा मत पीटे। हो सकता है कि इससे आपके बहुत बड़े दुश्मन भी क्रिएट हो सकते हैं, आपके जलने वाले आपको नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। बड़े-बड़े सेलिब्रिटी, बड़े-बड़े बिजनेसमैन, बड़े-बड़े उद्योग घराने के लोग क्या करते हैं, वो अपनी खुशियों को फेसबुक पर सेलिब्रेट करते हैं? नहीं, वो अपने परिवार के साथ में शांति से सेलिब्रेट करते हैं। क्या वो पागल है? नहीं, वो पागल नहीं। वो जानते हैं कि अपनी खुशियां को शांति से सेलिब्रेट करनी चाहिए। दुनिया के सामने सेलिब्रेट करेंगे ना तो दुनिया, आज के समय में दुनिया बहुत ही निकम्मी और नाकारा है। कब न जाने कब और कहां किस वक्त आपके दुश्मन पैदा हो जाए कोई पता नहीं चलता।